Hello guys, welcome back to my YouTube channel Salonfact. Guys आज हम बात करने वाले हैं neutral hair colours and reflections के बारे में। काफ़ी लोग कंफ्यूज रहते हैं कि ये न्यूट्रल कलर जो है वो हमारे कौन से होते हैं और जो रिफ्लेक्शंस होती है और हमारे जो आईसीसी नंबर्स होते हैं इनमें क्या डिफरेंस रहता है और हमारे किस काम आते हैं। गाइस ये जो टॉपिक है काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि गाइस ये जो चीज़ें है ये हमारा बेस है और आप सभी को पता है जब हमारा बेस अच्छे से हमें पता होता है तभी हमारा जो एडवांस जो होता है हमें उतना ही अच्छे से समझ आता है। तो पहले हम अच्छे से बेस को समझेंगे, ध्यान धीरे धीरे हम एडवांस की तरफ जाएंगे। और गाइस अगर किसी को पता है कि Neutral Color konse hote hai तो गाइस आज मैं उनको ये भी बताने वाला हूँ कि जो रिफ्लेक्शंस होती है और बेस कलर एक प्रॉपर जो कलर ट्यूब में ऐड होते हैं तो उनमें मैं बताऊंगा कि कितनी कितनी उनमें क्वांटिटी होती है, कितनी हमारी परसेंटेज रिफ्लेक्शन की होती है उसके अंदर, कितनी परसेंटेज हमारी बेस की होती है। तो गाइस एक से हमने टेन तक जो ये शेड लिखे हुए हैं ये हमारे गाइस होते हैं बेस कलर। और मैं आपको बता दूं ये बेस कलर किस काम हमारे आते हैं। वीडियो आज थोड़ी सी लंबी होगी, लेंथी होगी, क्योंकि काफ़ी ज़्यादा जो बेसिक है हमारा ये मोस्ट इम्पोर्टेंट बेसिक है एडवांस को समझने के लिए। तो ये जो बेस कलर होते हैं गाइस हमारे, ये एक से पाँच तक जो है हमारे अच्छे से ग्रे कवरेज कर देते हैं एशियन हेयर में। अगर आप यूरोपियन कंट्री के हेयर अगर देखोगे तो वो सिक्स से टेन तक के लेवल के जो शेड है ये उनको ग्रे कवरेज दे देते हैं। लेकिन जो हमारे एशियन हेयर होते हैं वो एक से फाइव तक के अच्छी हमें ग्रे कवरेज मिल जाती है। अगर हम सिक्स नंबर भी यूज़ करते हैं तो आपने देखा होगा कलर जो है वो थोड़ा सा हल्का सा ट्रांसपेरेंट रहता है। ज़्यादातर जो हमारे बेस कलर होते हैं वो ग्रे कवरेज करने के लिए काम आते हैं, ठीक है गाइस। और जो बेस कलर होते हैं गाइस इनमें कोई भी रिफ्लेक्शंस नहीं होती है, ठीक है, इनमें कोई सी भी रिफ्लेक्शन नहीं होती है। जैसे कि मैं आपको बता दूं, जैसे कि ये है लाइट ब्राउन, तो लाइट ब्राउन ये एक नॉर्मल सा लाइट ब्राउन कलर होगा जो हमारा नेचुरल हेयर होता है, पाँच नंबर का आपने देखा होगा, वो उसमें कोई रिफ्लेक्शन नहीं होगी, ना ही मोगनी की होगी। अगर उसको मैं आपको लगता है रेड रेड आएगा या फिर आपको लगता है कि उसमें थोड़ा सा गोल्ड का टच आएगा, ऐसा कुछ नहीं है। ये सिर्फ नॉर्मल न्यूट्रल शेड है, इसलिए इनको न्यूट्रल कलर्स बोला जाता है कि जो हमारा नॉर्मल बेस शेड होता है। तो ये हमारे ग्रे कवरेज के लिए ज़्यादातर काम आते हैं और, और भी जगह काम आते हैं। अगर हम हाँ, दस नंबर का ट्यूब अगर थर्टी वॉल्यूम में मिक्स करके लगा दे तो उसमें अच्छा खासा हमारा जो वार्म ब्राउन कलर है हमें अचीव हो जाता है। लेकिन उसमें जो रिफ्लेक्शंस अगर आप कोई ऐड करना चाहते हो गोल्ड की, कॉपर की, रेडिश की या फिर एस की, तो वो आपको तभी मिल पाएगी जब आपको रिफ्लेक्शंस की नॉलेज हो पाएगी। तो गाइस ये थे हमारे बेस कलर और इनको हम आईसीसी भी बोलते हैं, आईसीसी इंटरनेशनल कलर कोड। इसलिए क्योंकि गाइस ये जो एक से दस तक के बेस शेड है ये सबके बराबर हो गए, ठीक है, सबके सेम ही हो गए, चाहे वो श्वार्ज़कॉफ में जाओ आप, वेला में जाओ, मैट्रिक्स में जाओ, स्ट्रिक्स में जाओ, किसी में भी जाओ, बाहर यहाँ तक कि बाहर के ब्रांड में भी जाओगे ना आप, तो ये बेस जो है सबके सेम रहेगी, इसलिए इनको इंटरनेशनल कलर कोड बोला जाता है। रिफ्लेक्शंस आपकी चेंज हो सकती है अगर चाहे वो श्वार्ज़कॉफ में हो, लॉरियल, वेला, स्ट्रिक्स, मैट्रिक्स, किसी में भी हो, चाहे बाहर के इंटरनेशनल ब्रांड के कलर में चले जाओ आप, क्यूने में तक चले जाओ, तो ये जो है थोड़ी बहुत किसी की सेम होगी या थोड़ी बहुत किसी की अलग होगी। लेकिन गाइस अलग किस टाइप की होगी ये देखिए, जो इनका गोल्ड है वो उनका भी गोल्ड ही होगा, लेकिन नंबरिंग अलग हो गए। अगर पॉइंट थ्री का गोल्ड है तो उन कलर का गोल्ड कुछ और होगा। जैसे कि आपको मैं बता दूं कि पॉइंट सिक्स लॉरियल में जो है रेड है, लेकिन आप वो श्वार्ज़कॉफ में जाओगे ना तो उसमें आपको डैश एट जो है वो रेड मिलेगा। पॉइंट टू इनका इरिडिसेंट यानी वॉयलेट है, लेकिन आप श्वार्ज़कॉफ में जाओगे उनका डैश नाइन वॉयलेट मिलेगा आपको, ठीक है। तो नंबरिंग सिर्फ चेंज होगी, बाकी कोई अपने कॉपर कलर को पीला कलर तो बोलेगा नहीं, तो नंबरिंग बस अलग होगी। मेन ये है आपको इनको कैसे समझना है। देखिए जब एक कलर ट्यूब हमारा बनता है ना तो उसमें दोनों चीज़ ऐड होती है, एक बेस और एक रिफ्लेक्शन, उसमें दोनों चीज़ आपकी ऐड होती है जब हमारे कलर ट्यूब बनता है। लेकिन हमें कंफ्यूजन होती है कि एक ब्रांड 7.4 बना रहा है, वही सेम ब्रांड 7.44 भी बना रहा है, 0.40, 0.04 भी बना रहा है, तो इनमें क्या डिफरेंस है ये आपको तब पता चलेगा तब आपको जब आपको बेस और रिफ्लेक्शन की नॉलेज होगी। देखिए 7.4, 7.4 गाइस आगे वाली जो हमारी नंबर होता है वो हमेशा हमारा बेस होता है, आपको पता होगा, और पीछे वाली जो होती है हमारी ये हमेशा हमारी रिफ्लेक्शन होती है। पीछे वाली नंबर जो होती है ये रिफ्लेक्शन होता है, पीछे वाला नंबर हमेशा। तो आगे इसमें तो तीन नंबर है, आगे वाला हमारा इसमें भी बेस ही रहेगा। तो गाइस मैं आपको बता दूं जैसा कि 7.4 कलर है तो आपको इसमें पता होना चाहिए इसमें जो 7 है वो हमारा 60% होगा और 40.4 जो है हमारा वो 40% होगा, ठीक है। इसमें जो ये आपको रेशियो बताया है ये अप्रोक्स अप्रोक्सी बताया है, वैसे तो ये सेम ही रहता है। अब जैसे कि 7.44 है, आप इसको सिक्सटी परसेंट या फिर आप इसको फोर्टी तो सिक्सटी परसेंट, क्योंकि आपको पता है जब सेवन पॉइंट डबल फोर है तो हमें पता होता है कि आगे जो मिडल की मेजर जो होती है इसमें थर्टी परसेंट होता है मेजर टोन, और पीछे वाली जो मेजर टोन होती है वो ट्वेंटी परसेंट की होती है। तो इसमें वो आएगा आपका नेचुरल, नेचुरल कॉपर, ठीक है। डबल फोर में आए, आपका आएगा guys true copper. True copper इसलिए गाइस क्योंकि इसमें जो है कॉपर की जो है क्वांटिटी ज़्यादा होगी। सेवन पॉइंट फोर जीरो में आपका गाइस मैं आपको बता दूं इसमें आएगा एकदम इंटेंस, इंटेंस कॉपर इसमें आपका आएगा, क्योंकि इसमें जो है कॉपर की मात्रा ज़्यादा होगी। आप इसमें सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कॉपर की मात्रा को मान सकते हैं। सेवन पॉइंट जीरो फोर में गाइस आपका आएगा सॉफ्ट कॉपर, क्योंकि आपको पता है कि जो ये सामने वाला ये जो जीरो है जिसके आगे लग जाता है उसकी पावर को बढ़ा देता है। अब ये जीरो सेवन के आगे तो सेवन इसमें सबसे ज़्यादा है, ये जीरो ये जीरो फोर के आगे तो कॉपर जो है इसमें सबसे ज़्यादा है। तो गाइस इसमें आपको नॉलेज होनी चाहिए रिफ्लेक्शंस की। गाइस ये जो हमारे रिफ्लेक्शंस है इसमें कुछ वार्म रिफ्लेक्शंस है, कुछ कूल रिफ्लेक्शंस है। इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे, जैसे कि हमारा जो एस इरिडेसेंट मैट मोका ये कूल रिफ्लेक्शंस है, गोल्ड कॉपर रेड मॉगनी ये वार्म रिफ्लेक्शंस है। लेकिन इसके बारे में डीपली पढ़ेंगे नेक्स्ट क्लासेस में कि हम वार्म और कूल कलर को किस तरीके से हम अच्छे से समझ सकते हैं। तो गाइस न्यूट्रल कलर हमारे नॉर्मल यही कलर होते हैं, काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं, रिफ्लेक्शन मैंने आपके बता दिया है। और ये हमारा ना बेस है, काफ़ी लोग ना इसमें बहुत ज़्यादा कंफ्यूज हो जाते हैं क्योंकि एक मेजर माइनर टोन जब आती है ना, जैसे कि मान लीजिए सेवन पॉइंट, ये तो अब सेम संख्या के कलर है, ठीक है, डबल फोर, तो आपको पता है पॉइंट कॉपर ज़्यादा है इसमें। अगर seven point three two, seven point two three, इसमें अब अलग अलग जो है नंबर हो गए। अब इसमें सेवन तो आपको पता है बेस है, ज़्यादा ही होगा, लेकिन इसमें से कौन कितना कितना परसेंट है, बीच वाला हमेशा हमारी मेजर टोन होती है थर्टी परसेंट होता है, लास्ट वाला हमारा होता है ट्वेंटी परसेंट। इसमें हमारा गोल्ड ज़्यादा है, इसमें हमारा इरिडेसेंट वॉयलेट ज़्यादा है, बीच का जो है हमारी मेजर टोन है, लास्ट की जो है हमारी माइनर टोन है। तो हमेशा बीच वाली संख्या का जो रिफ्लेक्शन होता है वो ज़्यादा होता है, तो आपको हमेशा ये याद रखना है। I hope guys आप समझ गए होंगे base colour, neutral colour and reflections में क्या डिफरेंस रहता है। तो गाइस वीडियो अच्छी लगी वीडियो को लाइक करना।